हेलो फ्रेंग्स, पॉंडेशन आफ आर्ट सॉप्टियर के कूर्स में आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत है। आप याद होगा कि पिसले लेक्चर में हम लोग उन्ने मैट्रिक्स ऑपरेशन के बारे में बात किया था। और मैंने आपको यह बताया था कि आर्ट सॉफ्टियर में मैट्रिक्स को किस तरह के से डिफाइन किया जाता है। और मैट्रिक्स को डिफाइन के लिए हमारे पास तीन इंग्रेडियन्स खास कौर पे चाहिए कि हमारे उस matrix में कितनी row होने चाहिए, कितने column होने चाहिए और उसमें से कौन साथ data होना चाहिए उसके लिए हमने n row, n call और data commands को समझने की कोशिश करी थी तो अब मुझे उमीद है कि आपको matrix को construct करना आगया होगा साथी हमने by row command की बात भी करी थी किसके दोरा मैंने ही बताया था कि आपको अपने matrix के अंदर data की entry row wise करनी है या column wise करनी है तो अब मैं आप से उमीद करता हूँ कि आपको अगर कोई भी अगर matrix में data दिया जाता है और साथ में आपको उसमें कितनी row और कितने column होने चाहिए ऐसी information दे दी जाती है तो आप उस matrix का construction कर लेंगे अब जब हमारी matrix बन जाती है उसके बाद उसमें हमारे पास बहुत सारे operations आती है कुछ हमारे row से related होते हैं कुछ column से related होते हैं और उसके अलावा हमारे पास भिन भिन तरह की matrices भी होती है like as diagonal matrix होती है identity matrix होती है और बहुत सारे various हमारे पास matrix operations भी होते है like as transpose इत्यादी तो आज के lecture में हम इनी बहुत छोटे छोटे हमारे basic elementary operations जो हमारे matrix से संबंद हैं उनके बारे में बात करेंगे और हम आपको दिखाएंगे कि matrix से संबंद इन कारियों को आज software में किस प्रकार से किया जाता है तो इतलिया आज हम इस lecture की शुरुआत करते हैं और इन छोटे छोटे command को सीखते हैं आप दिखिए एक हम यहाँ पर पहले आपको एक matrix लेते हैं और उसके बाद हम बताते हैं कि हम उत्रे से क्या निकालना चाहते हैं क्या करने की कोशिश कर रहे हैं एक हमने matrix define करी जिसमें हमरे पास 4 rows हैं तो मैंने इस data को मैंने एक से लेकर 12 के अंकों को यहाँ पर एसाइन कर दिया एक से बारा के अंकों को एसाइन करने का हमारा यह भी करिका होता है कि 1 और इसको मैंने data vector के format में express कर दिया इस c command के द्वारा अब यहां से जब आप देखेंगे तो यह आपको इस तरह की matrix दे देगा जहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे से लेकर के यहां ते बारा तक के सारे element column wise arrange होंगे अब यहां पर आप अगर देखेंगे तो इस R software ने इस matrix x के rows और column को एक नाम दे दिया है जैसे देखिए यह आपकी पहली row है इसका इसने नाम दे दिया है इससे करके square bracket लिखा लिखा one और कॉमा और उसके बाद blank है उसी तरीके से उसने जो दूसरी row है उसको उसने एक नाम दे दिया है जिसको उसने square bracket में दो और कॉमा लिख करके दिखाया है उसी तरीके से उसने तीसरी और कॉथी row को भी उसने एक नाम दिया हुआ है और उसी प्रकार से इसने जो भी हमारे कॉलम से तीन कॉलम है उनको नाम दिया हुआ है जैसी यह हमारा पहले कॉलम का नाम है और इसको इसने लिखा हुआ स्क्वेयर बैकेट लिखा फिर एक ब्लैंक स्पेस फिर कॉमा और वान जो हमारा दूसरा कॉलमें उसको भी उसने स्क्रेकेट लिखा फिर कॉमा लिखा और उसका लिखा दिया दो और उसी तरह के से उसने की सरे कॉलम को भी नाम पतिया इक इसक्वेयर बैकेट कॉमा तीन अब मान देज़े कि इस मैट्रिक्स में इसके जो रो और कॉलम्स के नाम जो आज ने अपने आप से दिये हैं आप उनको बदलना चाहते हैं तो इन रो और कॉलम्स के नेम को इन रो और कॉलम्स के जो नाम है उनको किस तरह परिके से उनका नाम को बदला जाए यह ऑपरेशन मैं आपको यहाँ पर करके दिखाना चाहता हूं रो के नामों को बदलने के लिए हमारे पास कमांड होता है रो नेम्स और यह सब कुछ आपको लोवर केस अलफाबेट्स में लिखना है और पैरेंटिस में आपको इस मैट्रिस का नाम देदेना है एक्स तो यह हमारा रो के जो हमारे नाम दिये हुए है उनको बदल देगा और उसी तरह के से कॉलम्स के नाम को बदलने के लिए हमारे पास कमांड होता है c o l n a m e s और parenthesis में हम लिख देंगे उस matrix का नाम x जैसे मैंने यहाँ पर दिया है तो यह हमारे columns के name को बदल देगा तो चलिए हमें को धारग लेके इसको हम बदलने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि यह कैसे कारे करता है अब माल लिए कि हम अपने इस matrix में हमारे जो row हैं उनके नाम हम करना चाहते हैं r1, r2, r3 और r4 तो इन नामों को हम अपने एक data vector के format में c command की साहता से parenthesis के अंदर लिख देते हैं और इन r1, r2, r3, r4 को हम double quotes के अंदर देते थे क्यों? च्योंकि यह हमारे characters है और हम इसको यहाँ पे row names और parenthesis में लिख देते x equal to यह जो मैंने नाम दिये हुए है अब इससे क्या होगा? यह बताएगा कि इस matrix x के जो row के नाम है इनको बदलना है और यह नाम यह वाले आने वाले है जो अधर equality sign के right hand side में लिखे हुए है और जैसी हम इसको execute करेंगे देखे जो इसका operation होगा उसका outcome देखी कोछ ऐसा आएगा जहां पर देखी यह नाम आपके बदल गए R1, R2, R3, R4 और उसी तरीके से आप अगर इसी matrix के यह जो columns के नाम दिये हुए है इसको भी अगर बदलना चाहते हैं तो मैंने यहां पर command use किया c o l n a m e s जो मारा सारा सारा lower case alphabet में है और parenthesis में लिख दिया x उस matrix का नाम और इन columns के नाम को मैंने दे दिया c1, c2, c3 और जिनको मैंने data vector के format में c command को इस्तेमाल करते हुए parenthesis के अंदर double quotes में लिख दिया क्योंकि यह हमारे character है तो यह command जब हम लिखेंगे तो यह है बताएगा कि यह caller names का जो operation है इस matrix x के उपर होना है और जो columns के नाम को फिर से बदला जाना है और यह नाम हमारे जो equality sign के right hand side पे data vector के अंदर दी है वह होंगे और जो जैसी हम इसको operate करेंगे आप दिखेंगे इस column के नाम हमारे यहां पर बदल गए यह c1, c2, c3 हो गए अब आप देखेंगे कि इस matrix में दोनों आपके row और columns ने दोनों दोनों आपके बदल चुके हैं और इसी कार को करने का जो screenshot भी मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूँगा देखिए कुछ इस परीकिका है तो अब चलिए गरा से हम इसी operation को आपको अपने R console में करके दिखाते हैं सबसे पहले हम इस matrix को थक्यार कर लेते हैं यहां पर यह कि आपके matrix आ गई अब इसमें से आप अपने जो भी इस सबसे पहले हम चलिए जो मैंने नाम यहां पर दिए हैं हम उनी को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं तो देखिए हम इसमें से जो उनकी X matrix के row names है इनको हम यहां पर R1, R2, R3, R4 करने की कोशिश करते हैं और फिर देखिए आपका यह X क्या गया देखिए ऐसा आ गया यहां पर आपने ऊपर आपके नाम दिए होगे थे 1, 2, 3, 4 और नीचे आपके नाम आ गया R1, R2, R3, R4 और उसी तरीखे से आप अगर इस matrix में आप अगर columns को अगर के नाम अगर बदलना चाहते हैं तो आपको देखिए क्या करना पोड़ेगा आपको C O L N A M E S column names कहां के X के सब्सक्राइब हम इसको हम कुछ और देते हैं क्यों से मैंने कह दिया मैं इसको दूँगा एपल, बनाना, और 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 इंज़ेश आप कुछ भी के सकते हैं इसको मैंने बस डबल कोड़ के अंदर दिया है अब आप देखिए यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा X की वैलिव देखिए जो आपके column names यहाँ पर 123 दियो गए तो यह देखिए अप अपल बनाना और हो गया है तो यह देखा आपने कि यह आप कंट्रोल में है कि आप इस matrix के rows और columns को आप किस तरीके से नाम देना चाहते हैं ओके अब इसके बाद हम आपको एक और operation करके दिखाना चाहेंगे कि अगर मुझे कभी कोई ऐसी matrix क्यार करनी है जिसमें उस matrix के अंदर जो भी हमारी values हैं वो सभी same होंगी जैसे उधारक के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें एक माल यह ऐसी matrix क्यार करना चाहते हैं जिसमें हमारे सारे elements हमारे दो दो होंगे तो इस तरह की matrix में एक तो option परीका आपका यह है कि आप nrow and call को define करिए और जिस तरह के से आप अपने data value को देते हैं आप उनको दीजिए इसका एक short form भी है short form यह है कि कि जैसे को दालक के लिए अगर मुझके 4 by 2 की matrix बनानी है जहां पर हमारे सारी values 2 होगी तो उसके लिए मैंने matrix command का इस्तमाल किया उसमें लिखा nrow equal to 4, n call equal to 2 और data equal to कर दिया 2 यहां पर आप उसमें से 8 बार 2 को repeat करिए जैसे हम कहें कि आपने उसको 8 बार 2 करके repeat किया इसकी जगा आपने simply खाले लिख दिया data equal to 2 तो यह जो matrix देगा यह आपको यह वाली matrix देदेगा जिसमें हर एक value आप ही देखिए 2 के बराबर है अब इसके बाद हम एक और करीके कि जो हमारी बहुत ही popular matrix होती है matrixory में उसकी बात करते हैं आप लोगोंने identity matrix के बारे में सुना है identity matrix में क्या होता है कि जो हमारे diagonal elements होते हैं वो तो होते है one और जो हमारे off diagonal elements होते हैं वो होते हैं शूने यह diagonal और off diagonal elements क्या होते हैं अगर हम कोई भी अगर हम square matrix अगर ले लेते हैं तो जो हमारी values इस matrix के diagonal पर होती हैं उनको हम कहते हैं diagonal values और जो values हमारी off diagonal पर यहां यहां पर होती हैं यह सारी values हमारी zero होती हैं और इनको हम कहते हैं off diagonal values अब यहाँ पे diagonal में अगर हमारा आ जाता है सारी values हमारी होती ही one तो हम इसको कहते identity matrix और नहीं तो one के अलावा यहाँ पर कोईभी matrix हमारी कोई भी values हो सकती हैै अब इस तरह की matrix को अगर मुझे को क्यार करना है तो एक option तो यह है कि हम अपना matrix command लिखें हैं और जहां पर हमारे पास data वाला option होता है वहाँ पर हम सारी सारी values को लिखें और उसको हाँ अपने by row को हम true या false करके हम अपने command को use कर सकते हैं और अपनी इस data की values को ऐसे arrange करें कि हमको एक diagonal matrix मिल जाए उसकी जगह R software में diagonal matrix को कयार करने का हमारा command होता है DIAG और इसमें से आपको जितनी row या जितने column चाहिए वो आप यहाँ पर दे दे दीजिए जैसे मैंने यहाँ पर एक 3 by 3 के matrix अठा जिसमें 3 row और 3 columns होंगे उसको बनाने की कोशिश करता हूँ जिसमें हमारे diagonal पर हमारी सारी values होंगी 1 और off diagonal पर होंगी 0 तो मैंने यहाँ पर कर दिया DIAG और इसमें कर दिया 1 और n row equal to 3 and call equal to 3 और यह देखिए हमको इस तरह का outcome दे देगा जहाँ पर यह हमारे है diagonal elements सारे सारे values है 1 और यह हमारे हैं off diagonal elements जो हमारे सारी values है 0 और यह देखिए इसका screenshot भी है अब इसी matrix में अगर हम diagonal पर एक की जगह कोई और value करना चाहें तो माल लिजी कि हम diagonal पर चाहते हैं कि हमारी सारी value 5 हो जाएं तो हमें क्या करना है अगर हम एक 3 by 3 की matrix ऐसी बनाना चाहते है जिसमें diagonal पर हमारी सारी value हो जाए जाए 5 और off diagonal values हमारी हो जाए 0 है उसके लिए हमारा command क्या हो जाएगा diag उसके बाद में लिख दीजे 5 उसके बाद में n row equal to 3 और n call equal to 3 और इसका outcome आप अगर देखेंगे तो देखेंगे ये diagonal पर आपको सारी values मिल गई 5 पांच और off diagonal पर आपको सारे values मिल गई 0 तो इसको आप directly आप यहां पर इस्तमाल कर सकते ह और अगर अब हम आपको पूछें कि आप इस diagonal पर कुछ ऐसा चाहते हो 123 और यहां पर सारे elements आपके 0 हो जाएं तो इसको कैसे किया जाए जड़ाज के बारे कोची है और हम आपको in the meantime इन सारे सारे operation को हम आपको our software में करके दिखाते हैं तो देखिए सबसे पहले हम आपको य ऐसी matrix चाहिए जिसमें सारी value आपकी same होनी चाहिए तो देखिए आपने यहां पर कर दिया n rho equal to 4, n call equal to 2 और data equal to कर दिया 2 तो देखिए हां पर x की value क्या आगई 2 हर एक element is 4 by 2 की matrix कितना हो गया 2 और इसी में अगर हम माल दिजए इसी value को हम करना चाहते है 20 तो मैंने यहां पर change कर दिया data equal to 20 और x की value देखाते है हमारे ऐसी होगे जिसमें हर एक value हमारी 20 के बराबर है और उसके बाद फिर हम अपनी diagonal matrix बनाने की कोशिच करते हैं आप अगर देखिए तो d is equal to d i a g d मैंने एक नाम देदिया matrix को जिसमें हम अपनी values को रखेंगे अब मैंने देदिया 1 औ और n row equal to मैंने देदिया 4 और n call देदिया 4 अब हम यहाँ पे 4 by 4 की एक हम identity matrix बनाना चाहते हैं देखिए आपके diagonal element सारी हो गए 1 और off diagonal element सारी आपके हो गए शूर्न और इसी में आप अगर 1 की जगे आप अगर यहाँ पे माल दिये 100 करना चाहते हैं तो आप में देखिए यह यहाँ पर आपकी जो diagonal पर सारी values हो गई 100 और बाकी off diagonal elements हो गए आपके शूर्न अब मैं अगर यहाँ पर ऐसा चाहता हूँ कि diagonal पर हमारे कुछ value आजाए 1,2,3,4 पहले, diagonal value एक यहाँ पर, दूसरी diagonal value दो, तीसरी diagonal value 3,3,4 तो इस कार को कैसे किया जाए तो इसको देखिए करन होना है कि अब यहाँ पर आपको कुछ ऐसी values देनी है जहाँ पर 1,2,3,4 हो जाए तो मैंने यहाँ पर अपना एक data vector define कर दिया और इसमें से मैंने यह 4 values मैंने define कर दी, अब देखें क्या होता है, देखिए D की value क्या आगे, आगे, 1,2,3,4 इसके diagonal पर आगए और off diagonal पर आपक से experiment करना पड़ेगा और यह देखना पड़ेगा कि आप किसी particular operation में अगर different values को change करते हैं तो आपको उसमें किस तरह के output मिलते हैं, और दूसरी बात अगर आपको किसी particular तरह का output चाहिए तो आपको अपने command के अंदर किस तरह का परिवर्तन करना है, so that कि आपको वही output मिल जा यह इसके बादे में आपको थ्वासा practice करना पड़ेगा और इसके बाद यह आपको भी आ जाएगा, okay, अब इसके बाद हम आपको हमारा matrix में एक operation होता है, transpose, transpose में क्या होता है, कि किसी भी matrix का जब हम transpose निकालते हैं, तो उस matrix के जो rows और column है वो आपस में change हो जाते हैं, बदल जाते हैं, जैसे कि अगर हम कहें कि कोई matrix हमारी है, ऐसे one, two, three, four, अब इसका अगर हम मान लीजे, transpose निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा, यह जो row है, one, two, यह हमारे पहली column मन जाएगी, one, two, और जो दूसरी row है, three, four, यह हमारा दूसरा column मन जाएगा, three, four, तो यह इसका हमार transpose होता है, तो इस transpose का जो हमारा command होता है, यह होता है T, और parenthesis में हम उस matrix का नाम लिख देंगे, जिस matrix का हम transpose का निकालना चाहते हैं, तो चलिए हमेंगा आपको यहाँ पे एको धारग लेते हैं, और इसमेंशा आपको ट्रांस्पोर निकाल के बताते हैं, तो मैंने एक हमारा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यह data होगी, अब हम इसका transpose निकालते हैं, तो हमको क्या करना है, हमको इसका T और parenthesis में लिख देना है matrix का नाम, वह हमारा X, तो अब देखिए, इसका हमारा outcome कैसा आएगा, जो भी outcome है, उसको मैंने एक नए variable में save कर ली है, XT, देखिए, इसका outcome ऐस करेंगे, तो इसका आपको जो पहला column था, 1, 3, 5, 7, यह आपका बन गया आप पहली row, transpose होने के बाद में, और जो दूसरा column था, 2, 4, 6, 8, यह आपकी दूसरी row बन गया, 2, 4, 6, 8, तो इसको हम बोलते हैं, transpose, अब इसके बाद, हम आपको एक और operation करके दिखाते हैं, जहां पर हम अपनी matrix के जो हमारे element rows और columns में लिखे हुए हैं, हम उनका योग निकालना चाहते हैं, row wise, अर्था कि जो हमारी पहली row के element हैं, उनका कमा जाए, जो हमारा कोई particular column है, उसके अंदर जो हमारे elements लिखे हैं, उनका हमारा कमा जाए, और इस तरह के जो हमारे operations होते है वो हम जब भी अपने programs लिखते हैं, उसमें जगा जगा भी पढ़ते हैं, तो कोई भी matrix में row के elements का sum निकालने के लिए, और column के elements का sum निकालने के लिए हमारे पास command होता है, row sums और call sums, तो ये जो row sums का जो context है, इसमें आपको ध्यान देना है कि row ये तो lower case में है, और sums में, जो हमारा है, पहला S, ये हमारे capital letter में है, और बाकि हमारे lower case में है, और उसी तरीके से column sums निकालने के लिए जो हमारे command है, वो है COL, और उसके अलावा, ये जो sums में, जो capital S है, ये हमारे sums का पहला अक्षर है, capital में, और बाकि हमारे COL और UMS, ये हमारे lower case में, तो यहां पर आपक का, और ये देखिए, हमारी matrix हो गई, अब इसमें से हम इसका row sums और column sums निकालते है, row sums का क्या मतलब हुआ, अगर हम पहली row की बात करते हैं, तो पहली row में हमारे पास कौन कौन सी value है, 105, इसको हम एक साथ add कर दें, उत्तर मिल जाएगा 6, और ऐसी अगर हम कहें कि fourth row में हमार कौन कौन सी value है, one plus two plus three plus fourth, इसका हमारा sum क्या बन जाएगा, 10, तो ये जो row sums और call sums है, ये आपको rows और columns में दिये गए number का योग निकाल देते हैं, तो चलिए हम इसमें से इन ही operations को यहाँ पे करते हैं, और देखते हैं कि उनका output कैसे आता है, तो सबसे पहले ज़रा आप इस call sums किया, तो हमारा उत्तर आगया 6, 8, 10, 12, और जो call sums किया, तो हमारा उत्तर आगया 1026, अब ज़रा हम समझते हैं कि ये उत्तर हमारा कहां से आया है, अब देखिए, आपकी जो पहली row है, इसमें कौन-कौन से element है, एक और पांच, आप दोनों का sum करिया, तो क्या उत्तर आट, तीसरी row में कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क जब हम कॉलम्स की बात करते हैं तो आप देखिए आपका पहला कॉलम है जहां पर आपके पास कौन कौन से ऐलिमेंट है वान टू थ्री और फोर तो जब इनका आप जोग निकालने की कोशिश करेंगे वान प्लस टू प्लस थी प्लस फोर तो कितना जाएगा टेन और उसी तर और यह का स्क्रीन शॉट है आप जब इसको आप सॉफ्ट्रेयर में करेंगे तो आपको ऐसे ही यहाँ पर दिखाई देगा हम आपको करके भी दिखाएंगे अब जब हम रो और कॉलम्स में दिये गई वैलियूस का योग निकाल रहे हैं तो हम उनका इसमेटिक मीन भी निक जाते हैं जैसे उधारल के लिए अगर हम कहें अगर हम इसी मैट्रिक्स की बात करते हैं जो हमने अभी ली है फोर बाई टू की मैट्रिक जिसमें हमारे पास यह वैलियूस है एक से आठ तक ही अगर हम लिए पहली रो की बात करें तो पहली रो में हमारे पास क्या क्या वैल वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर इनका सम क्या आ जाएगा 10 और निका arithmetic mean कितना हो जाएगा 10 अपॉन 4 2.5 तो इस करीके से रो के elements का mean arithmetic mean और columns के elements का arithmetic mean निकालने के लिए हमारे पास command होता है row means और column means अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि row means में यह जो लिखा हुआ है m means का capital letter में है upper case में है और बाकी सारे हमारे अक्षा lower case में है और वही चाहिए हमारी column means के अंदर भी है कि जो हमारा m है यह हमारा capital letter में है upper case में है और बाकी सारे हमारे अक्षर lower case में है चलिए अब इसी matrix में हम अपना row sum की जगह अब हम row means निकालते हैं और columns की जगह columns sum की जगह हम column means निकालते हैं देखें क्या होता है तो देखें यह वाली matrix में आप अगर देखेंगे आप अगर पहली row की बात करेंगे तो इसके हमारी elements क्या है एक और पांस तो इनका arithmetic mean क्या जाएगा एक प्लस पांस divided by दो जो है तीन के बराबर उसी तरह के से दूसरी row में जो हमारे elements है दो और छे इनका arithmetic mean क्या जाएगा दो प्लस छे divided by दो चार और इसी तरह से third row में जो हमारे elements है तीन और साथ उनका arithmetic mean कितना जाएगा तीन प्लस साथ divided by दो जो पांस के बराबर है और fourth row में हमारे element है four plus eight divided by two इनका arithmetic mean होगा तो इसकी value आजाएगी छे तो अब देखिए जो तीन, चार, पांस, छे है यही तो हमारा row means command का outcome है और उसी तरीके से अगर हमाली column means की बात अगर करते हैं तो हमारा पहले column में क्या क्या values है वान टू थी फोर जिनका हमारा arithmetic mean आ जाएगा one plus two plus three plus four divided by four जो हमारा two point five है और दूसरे column में जो हमारी values दी हुई है उसका हमारा column means होगा पांच plus six plus seven plus seven divided by four जो हमारा six point five के बराबर होगा तो यह जो two point five और six point five है देखी यही तो हमको यहां पर column means के साथ में दिये गए हैं तो आपने देखा कि इस तरीके से आप अपना जो भी row means और column means है आप उनको यहां पर बहुत आराम से निकाल सकते हैं और इसकी आफशक्ता हमको समय समय पर हम अपने जब भी operations करेंगे तम हमको वहां पर इसकी value पता चलेगी तो चलिए अब हम अपने art software में जरह सा इन operation को क करके देखते हैं तो सबसे पहले हम जो हमारा हमने पहले x अपना define किया था इसका हम transpose निकलते हैं तो देखिए आपने x जो पहले लिया थे इसमें सारी value क्या थी 2020 अब इसका अगर आपको transpose निकालना अगर है तो आप कर दिए t और bracket में parenthesis में कर दिए x तो आप देखेंगे क यहां पर कितनी रोज थी 1 2 3 4 और यहां पर कितनी रोज हो गई? एक दो यहां पर कितने कालम्स हे 4 और यहां पर कितने कालम्स हो गय चार आप इसपिका काधी लियुट है चलि एक ओर अधारा ले ते हैं यह मैंने एक x matrix ले ली 4 बाई 2 की और अब हम इसका transpose निकालते हैं त जो आपका दूसरा कलम है पांच छे साथ आठ ये आपका रो बन जाएगा तो देखिए इसका ट्रांस्पोर्स आगया अब इसी मैट्रिक्स में हम जरा सा रो संप्स और कॉलम संप्स निकालते हैं अब देखिए रो संप्स एक और पांस का सम कितना होका छे दो और छे का आठ तीन और साथ का दस चार और आठ का बारा जो देखिए यहां पर दिया हुआ है उसी तरीके से अगर हम यहां पे कॉलम संप्स की बात करते हैं तो सी ओ एल सुएमस कमांड हमारा है और आप देखेंगे तो वन प्लस टू प् मीन्स और कॉलम मीन्स की अगर आप बात करते हैं तो इसी में आप इसको भी निकाल सकते हैं रो मीन्स कितना उत्तर आ गया तीन चार पांच्छे कैसे आया आप देखिए रो समस्तों निकाला है हर एक रो में कितने अलिमेंट से दो आप इसको हर एक वैल्यू को आप अगर यहां पे 2 से divided कर देंगे तो 6 divided by 2 कितना हो गया, तीन आट दिवाडेट बाइद बाइ 2 कितना हो गया चार दसो बारु को जब आप 2 से ौसे डिवाइट कर देग तो उत्तर आजाएंगा पांच छे तो यह आपका रो मींस हो गया अर्थात की रो में जो हमारे ऐलिमेंट द निकाला हुआ है उसको आप कहा से डिवाइड कर दिए तो दस डिवाड़ेड बाइड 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 चार तो इस तरी किसे आप अपने इन सारे के सारे operations को यहां पर आप execute कर सकते हैं और इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी तो अचलिए अब हम यहां पर अपने इस lecture को रोकते हैं और आपने देखा कि यह बहुत ही elementary lecture था और इसके operation बहुत ही आसान और बहुत ही elementary थे लेकिन जब आप matrix थोरी से related जब programming करेंगे तो बह में हमने कुछ जो syntax कमांड की बात करी है आप उसमें से कोई भी matrix लीजिए और उसमें calculations अपने हाथ से करिए और उनी calculations को फिर आप अपने R software में करने की कोशिश करिए और देखिए क्या दोनों calculations अपस में match करते हैं यह बहुत आवश्यक है कि जो आप निकालना चाहते हैं उ उसके लिए यह बहुत अवश्यक है कि R किस तरह की भाशा को समझता है जब तक आप यह नहीं समझेंगे तब तक आप उसको R की भाशा में लिक नहीं पाएंगे और आपके जो आपकी इच्छाय कार करने की और जो R आपको करके देगा उसमें कुछ अंतर हो सकता है तो इस अंतर्प को मिटाने के लिए बहुत आवश्यक है कि आप छोटे-छोटे उदाहरे लेकर के प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले कल्चर में कुछ होट आपिस के साथ मिलने फिर से आएंगे तब तक के लिए गुद बाई कि अगया है, और हम आपको अगया है, आपको अगया है.